मैं भारत को भारती अता की मानमिता के आधार पर फिर से ख़़ा करना चाहता हूँ उसकाम में लगा लगाँ इसके अलबा गले की एक दवा है हल्दी हल्दी जो पाउडर वाले हल्दी है आदा चमच हल्दी सीधे मूह में अंदर डालो गले में, चमल बढ़ो और अंदर डालो यहां पर, पच्छुप करके थोड़ी दिर बैठ जाओ, तो ये हल्दी गले में लार के साथ अंदर उतरेगी, और एक खुराक में ही गले की हल्गी मेरी ठिक करेगी, एक ही खुराक, हमारे बच्छों को अक्सर गले में दर्द होता न, टॉंसलाइटिस का, ये हल्दी की एक बार खुराक दे दिया, आपने उसी मिठी पढ़ा, बच्छों का कई बार हम उपरेशन करा देते हैं, मत करा रहा, कभी भी टॉंसल का उपरेशन मत करा, ये हल्दी है अपने घर में, बहुत अच्छी, और गले और छा अच्छी को दूद में डाल के पीलो, तो भी ख्वासी ठीक होती है, हल्दी को अधरक लगा के, अधरक है अधरक को भूर्म लगता देपे, या तो आग हम, और उस पे थोड़ी हल्दी डाल के, मूर पक्लोई और चूसना शुई करो, तो सबसे खतरनक खासी इसे ठीक होती ह जिसको वूपिंग कफ कहते है वूपिंग कफ का मतलब होता है खास्ते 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 दम निकल जाया है आसनी का ऐसी खास्ते है तो अधरग का टुकड़ा थोड़ा बून लिया है और हल्दी मिलाते मूह में डालते ही खास्ते है अधरग का रस निकाल सकत पान यही जिसको हम खाते हैं, तो अधरक शहर और पान, तीनों का रस एक एक चम्मच, यह पीले कोई भी हलका गरम करके, तो खराब से खराब खासी ठीक है, खासी की और एक अच्छी दवा है, अनार का रस गरम करके पीलो, तो भी खासी ठीक है, यह जो अमरूद है ना, अमर का रस गरम करके खाओ, यह तुरंट खासी बन करा देते हैं, ऐसे अमरूद खाऊ लोणन को खाटा गर्श, ने फासी की बहुत अच्छी दवा है, मुँ में डाले के चूसो तुरंट खासी नाउग, बहुत अच्छी hospitals, असना एक रहा जाता हूं यह इतनी बढ़िया चीज है यह तो कई बार कफ की हर बीमारी में कामाती है लॉंग को आप जानते हैं लेकिन एक बीमारी में मैंने इसका बहुत उप्योग किया है और इतने बढ़िया परिणामें आप सबको बताना ऐसी दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्र करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंड्रोइट एप डाउनलोड करना ना भूलें